Hello friend, student class tenth में है तो, तो आप ज़रूर देखिएगा। आज हम क्लास टेंथ का मानचित्र का चित्रांकन, मानचित्र जो होता है उसका हम यहाँ पर बताएंगे, जो कि आपको पता है कि मानचित्र आपके पेपर में दस अंकों का आता है। पता है दस अंकों का, एक एक अंक का, एक एक अंक का पाँच पाँच क्वेश्चन, मतलब आपको रहता है इतिहास से पाँच क्वेश्चन और भूगोल से पाँच क्वेश्चन। तो इस तरीके से दस क्वेश्चन आपके पेपर में आता है। और ये मैं आपके ही क्लास टेंथ का ही है, आप समझ सकते हैं N C E R T syllabus के आधार पर ये लिया गया है। और ये बुक जो है मैं आपके सामने प्रेजेंट करूंगा और कैसे आपको करना पड़ेगा वो सारे क्वेश्चन दिखाऊंगा, वो सारी चीज़ दिखाऊंगा। वीडियो में लास्ट तक जरूर स्टे रहिएगा, हो सकता है कल आप क्वेश्चन में अच्छे से मार्क कर पर के आएँ। ठीक है, तो चलिए हम यहाँ पर एक एक करके दिखाते हैं। ये देखिए, सबसे पहला काम क्या करना है आपको, मानचित्र को, जो ये, ये विश्व का मानचित्र है, आप इसको देख रहे होंगे तो ये विश्व का मानचित्र बोला जाता है इसको, ये विश्व का मानचित्र है। तो विश्व के मानचित्र में आपको अपना भारत देखना है, तो अपना भारत यहाँ पर है। देखिए ये आपका अपना भारत है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक ऐसे अपने भारत को हम बना सकते हैं। ठीक है, अपने भारत को हम आप ऐसे बना लेंगे तो ये अपना भारत है इतना, ये पूरा का पूरा विश्व है। ये विश्व है, आप इसमें देख सकते हैं हमारे भारत के बगल कौन-कौन सा पड़ रहा है देश, उसको देख सकते हैं। श्रीलंका, यहाँ पर चीन, यहाँ पर नेपाल, यहाँ पर ऐसे ऐसे हैं। और यहाँ पर आप देखेंगे बहुत सारे देश हैं। तो हमें अपने विश्व के मानचित्र में अपने भारत को सर्च कर लेना है बस, बाकी इसमें से कोई मतलब ज़्यादा नहीं दिमाग लगाना है। हमें अपने भारत के मानचित्र पर चलना है, क्योंकि आपके पेपर में भारत के मानचित्र से पूछा जाने वाला है। तो हम चलते हैं सीधा सीधा भारत के मानचित्र पर। और ये जो क्वेश्चन है यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये क्वेश्चन आप पढ़ लीजिएगा, आपके छोटे छोटे ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन में काम आएगा। अगर आपके पास बुक हो तो इनको आप पढ़ लीजिएगा, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन में आपके काम आएंगे। ठीक है, तो हम चलते हैं भारत के मानचित्र पर। और भारत के मानचित्र को आप अच्छी तरीके से देखिएगा, उसमें जितने भी राज्य हैं उसको आपको अच्छी तरीके से देखना पड़ेगा, क्योंकि तो आपको आज ही काम करना पड़ेगा। आप भारत का मानचित्र लीजिएगा और उस मानचित्र में अपना पूरी तरीके से राज्यों को दर्शा करके समझ लीजिएगा। राज्यों को अगर दर्शा करके समझ लेते हैं तो आपके लिए, जैसे यहाँ पर देखिए कुछ क्वेश्चन है आपका द्वितीय विश्व युद्ध से जुड़ा हुआ, प्रथम विश्व युद्ध से जुड़ा हुआ प्रश्न है कुछ ना यहाँ पर, तो इनको आपको पढ़ लेना है। ये आपका काम आएंगे कहाँ पर, आपके जो, जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे बीस अंकों का, उसमें काम आने वाला है। ठीक है, तो यहाँ पर हम सीधा सीधा भारत पर पहुँचते हैं। ये भारत का चित्र मानचित्र है, भारत का मानचित्र, आप इसको एक बार देख लीजिए, ये भारत का मानचित्र है। तो इसमें ये राजनीतिक केंद्र है, तो इसको आपको पढ़ना पड़ेगा। ये क्वेश्चन देख लीजिएगा, क्वेश्चन आप इनको पढ़ना है कि हमें जैसे कौरवों की राजधानी नगर क्या है, कौरवों की राजधानी नगर क्या है, तो कौरवों की राजधानी नगर हमारी कौन सी है, हस्तिनापुर है। और अगर पांडवों की राजधानी अगर पूछा जाए कि हमारे पांडवों की राजधानी नगर कौन सी थी? इंद्रप्रस्थ थी। और भगवान श्री राम का जन्म कहाँ हुआ था? अयोध्या में हुआ था। और गुजरात में हड़प्पा कालीन बंदरगाह कहाँ था? लोथल में था। तो हमें अयोध्या, लोथल, हस्तिनापुर, इंद्रप्रस्थ ये सब कहाँ पर हैं, तो हमें इन सबको ध्यान देना पड़ेगा कि आखिर कहाँ पर ये हुआ। और कौरव पांडवों का युद्ध जो हुआ था महाभारत, वो कहाँ पर हुआ था? कुरुक्षेत्र में हुआ था, ठीक है। और अंग महाजनपद की जो राजधानी थी चंपा, वो कहाँ पर है? तो इन सबको हम कैसे समझेंगे? हमें इन सबको देखेंगे एक एक करके, तो हमें इसमें दर्शाना होगा अपने मानचित्र में, जो हमें मानचित्र मिलेगा। जैसे यहाँ पर देखते हैं तो सारी चीज़ें यहाँ पर हमें मिल जाने वाली हैं। हम जैसे वहाँ पर ढूंढ रहे थे भी कि भगवान राम का जन्म कहाँ हुआ था, तो अयोध्या में हुआ था, तो अयोध्या यहाँ पर है। देखिए अब अयोध्या को आपको पता होना चाहिए कि अयोध्या यहाँ पर बनता है, यहीं पर होगा, इसको आपको पता होना चाहिए ना। तो ये अगर पता होगा तभी आप कर पाएंगे। अगर हम सोचते थे कि हमारे पांडवों की राजधानी कहाँ पर थी, तो हम यहाँ पर पांडवों की राजधानी हम देखे थे कि कहाँ पर थी, हमारी इंद्रप्रस्थ थी। और कौरव की राजधानी हस्तिनापुर थी। तो हम इसमें हस्तिनापुर अगर ढूंढते हैं तो हस्तिनापुर हमारा यहाँ पर है, ये हस्तिनापुर तो मिल रहा है ना, जो कि आपको राजधानी के रूप में था। तो हमें यहाँ ये सारी चीज़ें क्वेश्चन याद रहेगा और जगह याद रहेगी। तो इसको समझने के लिए हम सबसे पहले चलते हैं कहाँ पर, अपने राज्य की राजधानी पर चलते हैं, जहाँ से हमें पता चलता है। मेन चित्र आपको ये ध्यान देना है, इसको आपको याद हो जाएगा तो आप क्वेश्चन को आराम से पहले करेंगे। पहले आप दिमाग में बैठाइएगा, मानचित्र जैसे आपको मिलेगा तो आपको दिमाग में बैठाना कि हमारा कौन कौन सा राज्य कहाँ कहाँ पड़ता है, कौन कौन सा राज्य कहाँ कहाँ पड़ता है। अगर आप राज्य को पकड़ लेंगे तब आप जा कर के सारी चीज़ें समझ जाएंगे, ठीक है। राज्य को पकड़ना आपको ज़रूरी होगा। तो देखिए जैसे मैं यहाँ पर चलता हूँ, सबसे पहला काम क्या है, यहाँ पर आपको देखिए जब हमारा मानचित्र बनता है तो हमारा यहाँ पर उत्तर प्रदेश रहता है। कहाँ पर? उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश के बगल ही हमारा बिहार पड़ता है और बिहार के जस्ट नीचे झारखंड। बिहार और झारखंड एक ही थे, दोनों अलग किए गए हैं, तो बिहार और झारखंड बगल हो गए, ठीक है। और उत्तर प्रदेश के इधर साइड देखते हैं तो यहाँ पर जस्ट बगल हरियाणा पड़ता है और बगल ही हमारा उत्तराखंड पड़ता है, यानी कि जिसमें हमारा देहरादून है, उत्तरांचल जिसको बोलते हैं, ठीक है। तो ये हमारा उत्तरांचल हो गया। उत्तरांचल के बगल यहाँ पर हमारा हिमाचल प्रदेश यहाँ पड़ जाता है और यहाँ पर पंजाब पड़ जाता है। और सभी की राजधानी भी यहाँ पर, जैसे इसके बगल यहाँ पर जम्मू कश्मीर पड़ जाता है और यहीं पर हमारा लद्दाख पड़ता है, ठीक है, जो बढ़ गया है। और इसके बगल अब हमारा देखिए, इसके बगल हमारा राजस्थान पड़ गया, ठीक है। राजस्थान के बगल यहाँ पर गुजरात, गुजरात के यहाँ पर बगल चलते हैं महाराष्ट्र, महाराष्ट्र के यहाँ बगल पर चलते हैं कर्नाटक, ठीक है। ऐसे हमारा केरल, केरल के बगल यहाँ पर तमिलनाडु, तमिलनाडु के फिर ऊपर चलते हैं आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश के बगल यहाँ पर तेलंगाना, तेलंगाना के यहाँ पर बगल आपका जैसे जैसे चलते हैं भुवनेश्वर, ठीक है। तो उड़ीसा, उड़ीसा यहाँ पर आपका क्या है, छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ यहाँ पर आपका मध्य प्रदेश, ठीक है। तो अगर हम इसे क्रम से चले, देखिए ऐसे क्रम से चल रहे थे कि राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटक, उसके बाद केरल, फिर तमिलनाडु, फिर आंध्र प्रदेश, फिर उड़ीसा, फिर पश्चिम बंगाल, ठीक है। अब इसके बीच में चलते हैं आप, यहाँ पर आपका तेलंगाना, यहाँ छत्तीसगढ़, यहाँ पर मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश आपका मध्य में होगा, दिमाग बैठेगा मध्य प्रदेश मध्य में, मध्य प्रदेश के बगल उत्तर प्रदेश और इधर राजस्थान, मध्य प्रदेश, यहाँ पर गुजरात, यहाँ पर आपका जो आपका महाराष्ट्र, यहाँ पर आपका छत्तीसगढ़, इस तरीके से। और यहाँ पर आपका मेघालय, यहाँ आपको यहाँ पर छत्तीस, वो सॉरी, सेवन सिस्टर्स जो होते हैं आपको यहाँ पर याद करना, जैसे कि आपका यहाँ पर मेघालय, कौन सा? मेघालय देखते हैं, मणिपुर देखते हैं, उसके बाद आपका मिजोरम देखते हैं, उसके बाद नागालैंड देखते हैं, अरुणाचल प्रदेश देखते हैं। ये सभी यहाँ पर सेवन सिस्टर्स यहाँ पर छोटे छोटे करके यहाँ पर बने हुए हैं। आप एक मानचित्र अपने मोबाइल में मंगा लीजिएगा, अभी से आप राज्य याद कर लीजिए। अगर आप राज्य याद कर लेते हैं तो आपके लिए हेल्पफुल साबित होगी। कैसे? कभी कभी क्वेश्चन इस पर बनेगा कि आपको बताइए कि उत्तर प्रदेश की राजधानी क्या है, तो सबसे पहले अपना आप उत्तर प्रदेश ढूंढेंगे, उत्तर प्रदेश है कहाँ। आप उत्तर प्रदेश इसमें ढूंढेंगे तो आपको मिल गया, यहाँ पर उत्तर प्रदेश है। तो हम यहाँ पर उत्तर प्रदेश में रुक जाएंगे कि यहाँ पर हमारा उत्तर प्रदेश है। तो तुरंत वहाँ पर हम अपना आ, देखेंगे, अंदाज से ही यहाँ पर बना देंगे कि यहीं पर उत्तर प्रदेश राजधानी लखनऊ होती है। उत्तर प्रदेश जो राजधानी जो है उसी राज्य में रहेगी जिस राज्य को पूछा जाएगा, याद रखना, नहीं उसको बाहर बना देना। मतलब को पूछा गया कि मान लीजिए कि महाराष्ट्र की राजधानी कौन है, तो महाराष्ट्र की राजधानी अगर आप देख रहे हैं कि मुंबई है, तो हम महाराष्ट्र के अंदर ही मुंबई ढूंढेंगे, हम मुंबई वहीं पर ढूंढेंगे, ठीक है, न कि हम बाहर ढूंढेंगे। तो इस तरीके से पहले आप राज्य अपने भारत के अपने पूरे राज्य को कंप्लीट कर लीजिएगा, ताकि एक बार आपको नज़र को जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे, क्वेश्चन आपका इस इस तरीके का रहेगा। अब आपको पता हो गया कि कौन कौन सा राज्य कहाँ पड़ता है, एक बार आपको पता हो गया। तो अब हम चलते हैं क्वेश्चन आपको दिखाते हैं, क्वेश्चन आपके पूछे कहाँ जाएंगे। <coughs> ये आपका देख लीजिएगा ना, यहाँ पर क्वेश्चन आपको दिखाया गया। तो सबसे पहले जहाँ पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बहुत सारे पूछे जाने वाले हैं, तो यहाँ पर अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एक बार पढ़ लीजिएगा। देखिए सबसे पहले वह स्थान जहाँ अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का श्री गणेश हुआ, मतलब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति कहाँ से शुरू हुई थी, तो मेरठ से शुरू हुई थी। कहाँ से शुरू हुई थी? मेरठ। मेरठ जो कि आपको कहाँ पर पड़ रहा है, यहाँ पर पड़ रहा है मेरठ, देखिए यहाँ पर पड़ रहा है। अब इसको मेरठ देखना है, न कि आपको कोई राज्य दिखाना है, आपको मेरठ देखना। मेरठ आपका यहाँ पर पड़ता है, दिमाग में बैठा लीजिए, मेरठ यहाँ पर पड़ता है। और रानी लक्ष्मीबाई जो थी, लक्ष्मीबाई जो जो थी झांसी में रहती थी, तो झांसी आपका कहाँ पर पड़ता है, झांसी आपका यहाँ पर पड़ता है। आपको इतना दिमाग, जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जो हुई थी, अधिक से अधिक जो राज्य हमारे जो थे वो हमारा इतने ही एरिया में थे, दिमाग बैठा लीजिएगा, इतने ही एरिया में बहुत सारे थे जहाँ पर बहुत सारे लड़ाई हुई थी और मतलब हमारे वीर हुए, पैदा हुए थे। और उसके बाद यहाँ पर देखिए वह स्थान बिहार जहाँ पर कुंवर सिंह ने अंग्रेजों के विरुद्ध संघर्ष किया। कुंवर सिंह कौन से? कुंवर सिंह जो थे अंग्रेजों के विरुद्ध संघर्ष किया था, कहाँ से किए थे? ये जगदीशपुर से किए थे। कहाँ से किए थे? जगदीशपुर। तो हमें कहाँ करने का है, अपने को जगदीशपुर हेरना है, मतलब इसमें ढूंढना है कि जगदीशपुर हमारा कहाँ पड़ेगा, ठीक है। तो हम देखिए, अगर आपको याद रहता है तो आप आराम से ढूंढ लेते हैं, अगर आपको याद नहीं रहता है तो नहीं। अब हमें जगदीशपुर आरा में पड़ता है तो हमें आरा ढूंढ लेना है, आरा यहाँ पर पड़ता है, तो हमने बोला कि यहीं पर सारी चीज़ें पढ़ रहे हैं। तो आपको मेन इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्रश्न पढ़ के दिखा रहे हैं।
बहादुर शाह जफर जो थे क्रांति का नेतृत्व कहाँ किए थे? दिल्ली। तो दिल्ली आपको यहाँ पर याद कर लेना, दिल्ली हंड्रेड परसेंट याद कर लेना बहुत ही अच्छी तरीके से। लखनऊ, दिल्ली, फैजाबाद, ये सभी बहुत याद कर लेना, झांसी, इन सब के क्वेश्चन आपको बनने वाले हैं, ठीक है। आपको दिमाग बैठा लेना, यहाँ पर आपका दिल्ली हो जाएगा, यहीं पर आपका लखनऊ यहीं पर हो जाएगा, थोड़ा साइड से यहीं पर आपका झांसी हो जाएगा। इन सबको ज़रूर याद कर लीजिएगा क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आपको बनने हैं। उसके बाद आप देख लीजिए यहाँ पर आपका एक थे बेगम हजरत महल के जो संघर्ष किए थे लखनऊ से किए थे, लखनऊ यहाँ पर है। और जहाँ तात्या टोपे अंग्रेज के विरुद्ध किया था कानपुर में था, कानपुर आपका यहीं पर है। उसके बाद आप चले हुआ जहाँ खान बहादुर खान ने अंग्रेजों के विरुद्ध संघर्ष किया बरेली में किया था। मंगल पांडे, ये वाला क्वेश्चन याद कर लीजिएगा, मंगल पांडे ने अंग्रेजों से विद्रोह किया था। तो मंगल पांडे ने अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह जो किया था वो कहाँ से? बैरकपुर से किया था। कहाँ से किया था? तो बैरकपुर से किया था। अब आपको ये सारी चीज़ें अगर आपको याद रहेंगी तब आप इसमें ढूंढेंगे, ऐसा नहीं है कि अब बैरकपुर वाला यही पोजीशन यहाँ पर पड़ता है। यहाँ पर देखिए यहाँ पर है बैरकपुर, तो ये बैरकपुर मंगल पांडे वाला जो कि सबसे पहले इस शुरू किए थे, तो आपका तो यहाँ पर श्री गणेश तो हुआ था मेरठ से, लेकिन शुरू किए कौन से कर दिए थे? बैरकपुर से कर दिए थे, मंगल पांडे ने विद्रोह छेड़ दिया था। तो इसी तरीके से आपको इनमें से मेन इंपॉर्टेंट जो था मैंने उसको बता दिया। और इसके बाद विद्रोह वाले में जैसे मोपाला किसान का यहाँ पर है, देखिए यहाँ पर है आपका मोपाला किसान का, ये देखिए मोपाला किसान के विरुद्ध मतलब कि जो विद्रोह किए थे ये हमारा मालाबार में हुआ था। और मुंडा आदिवासियों ने विद्रोह जो किया था वो रांची में किया था। तो ये सभी चीज़ें आपको यहाँ पर देख लेना है। उसके बाद तो स्क्रीनशॉट मार लेना है, स्क्रीनशॉट मार करके आपको तैयार कर लेना है कहाँ कहाँ पे यहाँ पर चिन्ह लगा हुआ है, ठीक है। स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा एक बार दिमाग से। चलिए यहाँ पर आप क्वेश्चन यहाँ पर बन रहा है, देखिए कौन कौन सा क्वेश्चन बन रहा है। अठारह सौ सत्तावन का संग्राम आरंभ हुआ तो आरंभ कहाँ से हुआ था आपको पता होना चाहिए, अठारह सौ सत्तावन कहाँ से, मेरठ से हुआ, तो आप मेरठ बना लेंगे। फिर आपका तात्या टोपे ने अंग्रेजों के विरुद्ध संघर्ष किया, तात्या टोपे ने अंग्रेजों के विरुद्ध संघर्ष स्थापित कहाँ किया था, कहाँ से शुरू किया था तात्या टोपे ने, तो हमको तात्या टोपे वाला प्रश्न है कानपुर से किया था, तो आपको कानपुर यहाँ पर बना लेना है। इसी तरीके से मंगल पांडे अंग्रेजों के विरुद्ध बिगुल बजाया था, तो बिगुल आपके कहाँ बजाए थे मंगल पांडे जी ने, तो पता है कि मंगल पांडे ने शुरू किया था कहाँ से, यहाँ से किए थे बैरकपुर से। उसके बाद अंग्रेजों के विरुद्ध आपने बेलथम्बी इसको छोड़ रानी लक्ष्मीबाई अंग्रेजों झांसी से किए थे, बेगम हजरत महल विद्रोह कानपुर से किए थे। तो यहाँ पर सभी आपको इसने में बना देने, यही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको है जहाँ से बहुत आने वाले क्वेश्चन रहते हैं। उसके बाद नवजागरण काल में कभी कभी पूछा जाता है, जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो यहाँ पर क्वेश्चन है देख लीजिए कि वह स्थान जहाँ जहाँ स्वामी दयानंद सरस्वती ने गुरुकुल कांगड़ी की स्थापना की थी, किसकी, गुरुकुल कांगड़ी की स्थापना की थी। तो गुरुकुल कांगड़ी की स्थापना करने के लिए आपको इनमें सबसे पहले तो यहाँ पर आपको इनका क्वेश्चन का आंसर पता होना चाहिए कि गुरुकुल कांगड़ी का मतलब जैसे स्वामी दयानंद सरस्वती ने मतलब कहाँ से शुरू किए थे तो उसको पता होना चाहिए। अगर उसको पता है तभी आप कर पाएंगे, नहीं पता है तो फिर वही है कि इसके लिए आपको यहाँ पर जो है स्क्रीनशॉट इसको मार लीजिएगा। देखिए मैं दिखा देता हूँ, स्क्रीनशॉट इसका कर लीजिए, इसको क्वेश्चन पढ़ लीजिएगा और यहाँ पर टिक भी लगा हुआ है कौन सा कहाँ है, एक बार आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि इतना क्वेश्चन बताना संभव नहीं है। मैं एक बार दिखाता हूँ, इसमें क्वेश्चन थोड़ा कम आते हैं इसलिए मैं इसको थोड़ा छोड़ रहा हूँ।
क्वेश्चन जहाँ से बनेंगे मैं उसको बताऊंगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन आते हैं, इनको आप दिमाग बैठा लीजिएगा। सबसे पहला काम क्या है, एक बार इसका स्क्रीनशॉट मार लीजिएगा, यहाँ पर स्क्रीनशॉट ले लीजिए और कहाँ कहाँ पर है इसका देख लीजिएगा, ठीक है। अब हम चलते हैं बताते हैं क्वेश्चन वहाँ जहाँ पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना मतलब स्थापना इसकी शुरुआत कहाँ हुई थी, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना शुरू कहाँ से हुआ था, कहाँ से उस मतलब हुआ, तो इसको आपको बताने के लिए सबसे पहले इसका जो अधिवेशन शुरू हुआ वहीं पर शुरू हुआ। तो सीधे मुंबई से हम स्टार्ट करते हैं, कहाँ से, तो मुंबई, हम मुंबई अपने में ढूंढते हैं, यहाँ पर रहता है, तो इसको यहाँ से। दूसरा क्वेश्चन बनता है कि वह स्थान जहाँ उन्नीस सौ सत्ताईस में, क्या उन्नीस सौ सत्ताईस में साइमन कमीशन का बहिष्कार किया गया, तो ये कहाँ से, चेन्नई किया गया था। चेन्नई कहाँ पर पड़ता है आपका, चेन्नई यहाँ पर नीचे पड़ता है, तो चेन्नई पर किया जाता है। उसके बाद कि उन्नीस सौ तीस में कांग्रेस के पूर्ण स्वराज की शपथ ली, उन्नीस सौ तीस में कांग्रेस के पूर्ण स्वराज की शपथ ली। तो पूर्ण स्वराज की शपथ लेने के लिए आपको सबसे पहले नंबर कहाँ पर जाना है, आपको देखना है कि शपथ लेने के लिए आपका कौन सा इसमें मतलब आएगा, तो आप उसमें जाएंगे कि उन्नीस सौ तीस में पूर्ण स्वराज्य के स्थाप शपथ लेने वाले। तो पूर्ण स्वराज की शपथ हमारा सबसे पहले किया गया था कहाँ पर, लाहौर में। तो हम लाहौर ढूंढेंगे, तो लाहौर हमें इसे ढूंढना पड़ेगा कहाँ पर, ये यहाँ पर है लाहौर। तो लाहौर हम इसको, तो इसलिए इसको इसको इंसर्ट कर लीजिएगा और इसको पूरी तरीके से कर लीजिए। तो यहाँ पर क्वेश्चन बनने वाले हैं। और इसके बाद है कांग्रेस का अमृतसर अधिवेशन, इस तरीके से। तो जो जो कोई क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है उसको दे, और इसमें से दो तीन क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो गए। अब इसके बाद आ जाइए, इस क्वेश्चन जो है इंपॉर्टेंट हम वही बता दे रहे हैं। यहाँ पर ये राजधानी है कि कौन सी किसकी राजधानी है, तो आप याद कर लीजिएगा, राजधानी को आप उसमें भर लीजिएगा। उसके बाद अभी अभी और है, अभी आपका आंदोलन वाला है, आंदोलन वाला आपका पूछा जाता है बहुत ही। ये तो भौगोलिक आ गया, आंदोलन वाला नहीं दिखा कहीं पर, सॉरी, आंदोलन कहाँ गए, मैंने छोड़ दिया लगता है क्या। हाँ यहाँ पर है कुछ आंदोलन, यहाँ पर भी है कुछ है, जहाँ पर महा महात्मा गांधी ने साबरमती आश्रम स्थापना की, इसको क्वेश्चन याद कर लीजिएगा। और फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना हुई, इसको याद कर लीजिएगा। और इनमें से जो ये क्वेश्चन था विद्रोह वाला, ये पूरा का पूरा याद कर लीजिएगा। एक इसमें से और था, वो वाला क्वेश्चन हमको नहीं मिल रहा अभी, मतलब गांधी जी वाला नहीं मिल रहा है, जो गांधी जी ने शुरू किए थे आंदोलन। तो आंदोलन वाला कि कपड़ा मिल मजदूर वाला, नील की खेती वाला, ये सभी जो हैं इन सबको भी आप याद कर लीजिएगा। जो भी क्वेश्चन आप समझ लीजिए कि अगर आपको प्रश्न का क्वेश्चन पता है तो आप चलते हैं भौगोलिक वाले में, इसमें से भी आपका भूगोल से भी क्वेश्चन पूछे, इसमें से कैसे कैसे पूछे जाएंगे, इसमें से आप ध्यान दीजिए, एक नदी पर आप याद कर लेना है, एक नदी पर एक आपका कहने का मतलब उसमें जैसे हम बता देते हैं, इसको छोड़िए, ये वाला थोड़ा इसमें कम आता है। तो सबसे पहले आ गया यहाँ पर आपका एक युद्ध हो गया। युद्ध क्या, इसमें कोई फेमस चीज़ कहाँ पर है उसको, जैसे इब्राहिम लोदी का युद्ध हुआ था पानीपत में, तो पानीपत को आपको दर्शाना पड़ेगा। तराइन का मैदान कहाँ हुआ था, जो जिसमें पृथ्वीराज चौहान के बीच के युद्ध हुआ था, तराइन का मैदान आपको यहाँ पर दिखना है। यहाँ पर पानीपत हुआ तारा आपका, इसी तरीके से तराइन वाला आपका देख सकते हैं। तो इस तरीके से आपको जाना। इसके बाद अगर वह गुफा जहाँ गुप्त काल की दो प्रसिद्ध गुफाएं अजंता और अजंता और एलोरा, तो अजंता और एलोरा जो गुफा थी इसको देख लेना है। और वह जहाँ पर ताजमहल स्थित है आगरा में, तो आगरा का ताजमहल आपको पता है कि आगरा कहाँ पर हमारा उत्तर प्रदेश में पड़ता है, तो हम उसको देख लेंगे उत्तर प्रदेश के अंदर यहाँ पर है आगरा। उसके बाद अगर हम चलते हैं पंजाब में हड़प्पा सभ्यता का रोपड़, तो हम रोपड़ पर चलेंगे कि रोपड़ हमारा कहाँ है। तो एक तरीके से इसको भी आपको अच्छा क्वेश्चन है, इसमें से बहुत क्वेश्चन आते हैं, एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, आपके लिए देख लीजिएगा। ये देखिए स्क्रीनशॉट ले लिए, ठीक है, यहाँ तक नीचे देख लीजिएगा। वह स्थान जहाँ स्वर्ण मंदिर स्थित है अमृतसर, तो हमें अमृतसर देखना पड़ेगा कि अमृतसर हमारा कहाँ पर पड़ता है, ठीक है, और याद कर लीजिएगा और इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। वह स्थान जहाँ सूर्य मंदिर स्थित है, डच के लोगों ने सत्रह सदी में विस्तार किया। बुलंद दरवाज़ा कहाँ पर स्थित है, फतेहपुर सीकरी में। तो ये ये क्वेश्चन हो गया। क्वेश्चन यहाँ इस तरीके से पूछा जाएंगे, यहाँ पर आपको दर्शाना पड़ेगा, ऐसे आपको दर्शाना। कभी कभी इसमें ये तो हो जाता है आपको इस तरीके से चित्र द्वारा दर्शाना होगा, संकेत चिन्ह द्वारा दर्शाना होगा, तो संकेत चिन्ह द्वारा जो होता है कुछ अलग तरीके। ये हमारी धरातली रचना है, धरातली रचना कम आती है, इसलिए देख लीजिएगा, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। उसके बाद हम चलते हैं, ये पर्वत की पहाड़ियाँ कभी कोई दर्शाना होगा कि आपकी पहाड़ी है। मान लीजिए क्वेश्चन पूछ लिया गया कि आपको जो ये नीलगिरी पहाड़ियाँ हैं, नीलगिरी पहाड़ियों को आप दर्शाइए, उसको ऐसे रेखा द्वारा, रेखा द्वारा दर्शाइए। तो नीलगिरी की पहाड़ियाँ हमें दर्शाना होगा, हमें इसका स्क्रीनशॉट ले लेना है, एक बार ले लीजिएगा स्क्रीनशॉट और उसके बाद इसको याद कर लीजिएगा अच्छी तरीके से। तो नीलगिरी पहाड़ियाँ हमें इसमें जा कर के आपने में ऐसे दर्शाना होगा कि हमारी नीलगिरी पहाड़ियाँ कहाँ पर हैं, ठीक है, ठीक है। अगर आपको समझ में आ रहा हो तो जहाँ पर आपको दिखे कि ये पहाड़ी हमारी कहाँ पर पड़ती है, नीलगिरी पहाड़ी, अरावली श्रेणी, काराकोरम श्रेणी, कैलाश की श्रेणी, धौलागिरी श्रेणी, कौन सी श्रेणी कहाँ पर पड़ रही है उसको हम उसी तरीके से दर्शाएंगे, उसी रेखा के अनुसार जैसे रेखा दर्शाया जाएगा। तो पहाड़ वाला एक आध कभी-कभी पूछ लिया जाता है। अब हमारा नदी और झीलें ये बहुत पूछा जाता है, इसको भी दिमाग में बैठाना पड़ेगा कि नदियाँ हमारा, जैसे गंगा नदी कहाँ से कहाँ तक, उसको चिन्ह द्वारा दर्शाना। तो गंगा नदी हमारी कहाँ कहाँ से चल के जा रही है, तो हमें गंगा नदी दिमाग में बैठाना। तो यहाँ पर हमने देखिए कुछ बनाया हुआ है, इसको आप दिमाग से बैठा लीजिएगा। इसमें देखिए ये गंगा नदी का उद्गम है, ऐसे गंगा नदी यहाँ से चली है और यहाँ से यहाँ से आते हुए ये गंगा नदी है। इसी तरीके से आपकी यमुना नदी यहाँ से चली हुई है, यहाँ से आकर के यहाँ पर आपको मिलेगी। और यहाँ पर आपका साबरमती और चम, जो चंबल आपकी है ये आपका होते हुए यहाँ से चल रही है। इसी तरीके से अगर आप देखेंगे तो इंदिरा, जो इंदिरा गांधी नहर है, ये इंदिरा गांधी नहर हो गया। गोदावरी नदी यहाँ से, इसमें बहुत सारी नदियाँ हैं, तो आप सभी नदियों को नहीं जाना। महानदी जो है आपकी यहाँ से यहाँ तक चिल्का झील के पास गई है। यहाँ पर आपका कावेरी नदी है, नर्मदा नदी यहाँ पर है, ताप्ती नदी यहाँ पर है, ऐसे ऐसे जा कर के यहाँ मिल गई यहाँ से। तो इस तरीके से इतनी नदियों का संगम, इसकी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, क्वेश्चन ऊपर है, यहाँ पर आंसर इस तरीके से पक्का है आपका क्वेश्चन बहुत पूछा जाएगा, ठीक है।
उसके बाद नहर वाला, नदी वाला हो गया। अब आ जाइए यहाँ पर कुछ वन के जुड़े हुए चीज़ें कभी कभी पूछ लिए जाते हैं तो इनको छोड़िए। यहाँ पर इस तरीके के चिन्ह पूछे जाते हैं, जैसे पूछ लिया गया कि वन्य जीव के लिए आपका जैसे गैंडा कहाँ पाया जाता है, तो वो गैंडा वाला बताइए कहाँ पर पाया जाता है, गैंडा पालन कहाँ हुआ है, राष्ट्रीय उद्यान जो कांजीरंगा है, राष्ट्रीय उद्यान कांजीरंगा जो है वो कहाँ पर है, तो हमारा कांजीरंगा जो है राष्ट्रीय उद्यान कांजीरंगा कहाँ पर पड़ता है, तो उसको हम देखेंगे तो हमारा कांजीरंगा इसमें ढूंढेंगे कि आखिर कहाँ पर पड़, जैसे मान लीजिए यहाँ पर पड़ रहा है तो कांजीरंगा हम यहाँ पर, और बोल दिया जाएगा इसमें इस चिन्ह द्वारा, ये जो चिन्ह दिख रहे हैं इस चिन्ह द्वारा दर्शाइए, तो उसी चिन्ह चिन्ह को भी दर्शाना पड़ेगा, नाम भी, क्योंकि आधा नंबर आपको नाम पर लिखने पर आधा नंबर उसको दर्शाने पर मिलेगा। ये क्वेश्चन आप दिमाग बैठा लेना कि आपको इस तरीके से, ठीक है। उत्तराखंड में जी बार नंदा देवी, तो नंदा देवी इसमें हमारा कहाँ पड़ेगा उसको हम ढूंढ करके उस चिन्ह द्वारा बना देंगे, जिस चिन्ह द्वारा बोला जाएगा, चिन्ह इसमें बताया जाएगा, तो आपको चिन्ह को उसमें स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा एक बार। और उसके बाद चलते हैं हम और दिखा देते हैं। मिट्टी, मिट्टी से कभी कभी पूछे लाल रट की मिट्टी कहाँ पाई जाती है, और इसमें तो ये थोड़ा मिट्टी कम पाई जाती पूछी जाती है, लेकिन इसके बाद जो क्वेश्चन पूछा जाएगा हम उसको बताते हैं। ये बांध पूछ लिए जाता है कि ये बांध कहाँ पर है, भाखड़ा नांगल बांध कहाँ है, कोयना बांध कहाँ पर है, तो क्वेश्चन यहाँ पर। हीराकुंड बांध कहाँ पर है, तो हीराकुंड बांध हम देखेंगे कहाँ पर है, रिहंद बांध कहाँ है, तो रिहंद बांध हम देखेंगे कहाँ का है, भाखड़ा नांगल बांध कहाँ है, तो भाखड़ा नांगल बांध देख लेंगे, ये है भाखड़ा नांगल, ये है रिहंद बांध, ये है हीराकुंड बांध, यहाँ पर देखिए किनारे किनारे पर यहाँ पर बांध, तो इनको आप याद कर लिए तो, तो आपको याद है भाखड़ा नांगल, हीराकुंड बांध, टिहरी बांध यहाँ पर है, इनको याद करिए, यही बांध पूछे जाते हैं, बांध यहाँ पर हो गया। उसके बाद आ जाइए यहाँ पर आपका भी तो ये बचा है खनिज संसाधन केंद्र कि आपको देखना अभ्रक कहाँ उत्पादन होता है, लोहा कहाँ उत्पादन, बॉक्साइट कहाँ उत्पादन, तांबा कहाँ पर पूछ रहे कि मान लीजिए बता दीजिए कि, कि झारखंड के अभ्रक उत्पादन राज्य बताइए, तो झारखंड का तो आपको झारखंड बता दिया गया, तो हजारीबाग में होता है। अब हजा अब झारखंड का पूछेगा कि झारखंड के अभ्रक उत्पादन क्षेत्र को नाम बताइए, तो आपको झारखंड तो पता हो जाएगा झारखंड यहीं पर पड़ता है, यहीं पर आप झारखंड बना लेंगे, लेकिन झारखंड में हजारीबाग को नाम लिखना, अगर आप नाम लिख देते हैं तो आधा नंबर उस पर मिल जाएगा, और अगर आप वो सही जगह दर्शा दिया आधा नंबर उस पर, कुल मिलाकर एक नंबर तो हजारीबाग यहाँ पर है, ऐसे दर्शा देना है। इस तरीके से क्वेश्चन को यहाँ पर याद कर लेना है और यहाँ पर आपको दर्शा के देख लेना है दिमाग में बैठा करके। थोड़ा वीडियो लंबा हो जा रहा है इसलिए आपको यहाँ पर एक कोयला वाला आप देख लीजिएगा, पेट्रोल वाला देख लीजिएगा कि कोयला तब की एक बार पूछा गया था कि झारखंड वाले स्थान को आप बताइए जहाँ पर कोयला उत्पादन, तो बोकारो में होता है। कहाँ पर होता है? तो बोकारो। आपको बोकारो इसमें लिखना पड़ेगा कि बोकारो कहाँ, बोकारो नाम लिख देंगे, झारखंड तो बोल दिएगा पर बोकारो नाम लिख देंगे और दर्शा देंगे तो एक एक आधा आधा नंबर मिला करके एक नंबर आपको पूरा मिल जाएगा। ये हो जाता है संसाधन वाले, इस पर भी एक एक क्वेश्चन, एक एक क्वेश्चन पूछेंगे, कुल मिलाकर पाँच क्वेश्चन पूछे जाएंगे, या ध्यान देना, ठीक है। और इस तरीके से आपका ये हो गया। और ये आपका जनसंख्या वाले दे कि यहाँ पर मानव संसाधन में जनसंख्या, ये फसल की गेहूँ उत्पादन कहाँ होता है, कपास उत्पादन, गन्ना उत्पादन कहाँ पर होता है, तो सबसे ज़्यादा गन्ना उत्पादन कहाँ होता है, इस तरह के पूछ लिया गया, कुछ भी पूछ लिया गया इसको दर्शाना पड़ेगा तब ये हो जाएगा। यहाँ पर क्वेश्चन स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।
उसके बाद आपको यहाँ पर आ जाइए वस्त्र उद्योग में कि पूछ लिया गया रेशमी उत्पादन के लिए वाराणसी, रेशमी उत्पादन इस वाराणसी में कहाँ पर होता है, तो वाराणसी अब दर्शाना पड़ेगा। कैसे इस चिन्ह द्वारा दर्शाना पड़ेगा कि आप इसको वाराणसी सूती वस्त्र उद्योग के लिए मान लीजिए डायरेक्ट सभी पूछ लिया गया, यही क्वेश्चन सूती उद्योग, रेशमी उद्योग, जूट उद्योग के लिए कुछ राज्य बता दीजिए, मतलब कुछ इलाका बता दीजिए, तो आपको इस चिन्ह द्वारा द्वारा बताना, जो चिन्ह देख रहे हैं इन्हीं चिन्ह द्वारा बताना होगा, आपको वही चिन्ह बताना पड़ेगा। क्वेश्चन इधर सूती उद्योग के प्रमुख केंद्र सूरत, इंदौर और कोयम्बटूर, इनको आपको दर्शाइए और चिन्ह दे दिया जाएगा, इनमें दर्शाइए। जूट उद्योग के दो प्रमुख केंद्र, जूट उद्योग के दो प्रमुख केंद्र दे दिया जाएगा। इस तरीके से आपका यहाँ पर हो गया, उद्योग से हो गया जुड़ा हुआ, उद्योग से जुड़ा हुआ क्षेत्र आपका हो गया। इसके बाद आपका क्वेश्चन इसमें से इतना जितना हमने दिखाया ये सबने। और राजमार्ग जो है ये सड़क मार्ग हैं, कुछ सड़क मार्ग कभी कभी पूछ लिया जाता है शेरशाह सूरी द्वारा मार्ग जो बनाया गया कहाँ से कहाँ तक गया था, तो ये हो गए। आगरा मुंबई राजमार्ग नंबर इतना कहाँ पर कहाँ गया है, तो ये हो गया राजमार्ग मुंबई चेन्नई राजमार्ग कौन से है, तो स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। ये इसमें सब बने हुए हैं और दर्शाए गए हैं, यहाँ पर दर्शाया गया है, ये ये प्रैक्टिस है, ये आपका बना हुआ है। तो इस तरीके से यहाँ पर आपको पूरा मिल जाएगा, ठीक है। तो आप एकदम आराम से इसको स्क्रीनशॉट ले लेकर कि यह है रेल मार्ग, रेल मार्ग कहाँ से कहाँ। अगर इसमें रेल मार्ग में आपको ध्यान देना है, जब बोल दिया जाता है कि उत्तरी रेलवे, उत्तर रेलवे मतलब अब उत्तर तरफ गया है, पूर्वी रेलवे मतलब पूरब की तरफ भाग है, सभी जुड़े हुए उत्तर प्रदेश से सभी जुड़े हुए रहेंगे भाग। केवल दक्षिण रेलवे ऐसा है जो कि आपका उत्तर प्रदेश से नहीं मिलेगा, पूर्व रेलवे, बाकी सभी रेलवे का भाग उत्तर प्रदेश से जुड़ा हुआ भाग मिलेगा। पश्चिमी रेलवे बोल गया मतलब कि पश्चिम से शुरू होगा, यहाँ से शुरू होगा सीधा उत्तर प्रदेश, उत्तर से बोला गया तो उत्तर से शुरू होगा उत्तर प्रदेश, दक्षिण से बोला गया तो उत्तर प्रदेश, सीधा उत्तर प्रदेश से सभी जुड़े हुए भाग होंगे। तो ये आपका रेल मार्ग आप अंदाज से इसे बना देना, ठीक है। और दिशा जान लेना, इधर आपका पूरब होता है, इधर नीचे दक्षिण, नीचे दक्षिण तो ऊपर उत्तर, और दाहिने साइड पूरब तो इधर पश्चिम, याद कर लेना पहले से ही। इस तरीके से यहाँ पर हो गया आपका वायु मार्ग है। वायु मार्ग पूछा जल्दी जाने वाला नहीं है, लेकिन आप दिमाग में बैठा लीजिएगा। उसके बाद आ जाता है प्रमुख उद्योग, तो आपका उद्योग कहाँ पर कैसे कैसे होते हैं, यहाँ पर आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा एक बार। तो मैं इतना चीज़ें बताना संभव नहीं, एक दिन का काम तो है नहीं, इतना चीज़ें था। तो आपको आज हम पूरा कंप्लीटली यहाँ पर बता दिए हैं। तो आपको सबसे पहला काम क्या करना है, आज अपने राज्य को देख लेना है, उसकी राजधानी को देख लेना है, और थोड़े छोटा छोटा क्वेश्चन को आपको एक बार learn कर लेना है, ताकि आपको जो भी क्वेश्चन पूछे जाए अपने हिसाब से बना दे। दस अंकों का क्वेश्चन पूछा जाएगा। बाकी पेपर जो है आप पेपर देखे होंगे, नहीं देखे हैं तो ये हमारी वीडियो देख लीजिएगा, हमारे चैनल पर पड़ी होंगी, स्क्रीन पर आपको वीडियो मिल जाएगी, नहीं डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, नहीं तो प्ले लिस्ट में मिल जाएगी वीडियो एक, जहाँ पर आपको पूरा पेपर का एनालाइज करवा देंगे कि पेपर में कौन कौन सा क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। तो चलते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप हमारे चैनल बने रहिए और मेरे फेसबुक पेज को भी सब्सक्राइब फॉलो कर दीजिए, और second channel master ji mobile tech channel नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, डिस्क्रिप्शन में चेक करिए, वहाँ पर आपको मिल जाएगी। और इसका जो है इसका पीडीएफ तो मिल ही नहीं सकता है क्योंकि बहुत सारे पेजेज हैं, तो इसलिए आप इस दिक्कत में स्क्रीनशॉट लेकर के काम कर लीजिएगा। बाकी टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, जो भी मैटर होगा वहाँ पर हम सेंड कर देंगे। ओके, thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट video में।